आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि position vector of points A and B with respect to O, O यहाँ पर ओरिजिन है, ये क्या है, A vector and B vector है, and C is mid point of line segment A B vector, ठीक है। Then O C vector कितना होगा वो हमको बताना है, ठीक है। तो देखो हमारा position vector का मतलब क्या होता है, ये अगर हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ठीक है, और अगर मेरा कोई एक पॉइंट यहाँ पर है, मैं मान लेता हूँ चलो ए है, ठीक है, तो अगर इसका मैं बोल रहा हूँ कि position vector ये वेक्टर ए है, तो इसका मतलब ये होता है कि ये ओरिजिन से लेकर ये वाला जो, ये जो वेक्टर है यही ए वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो इसी तरह से देखो जब दो पॉइंट एक हमको गिवन होते हैं, एक पॉइंट है अपना ए वेक्टर, दूसरा पॉइंट है अपना बी वेक्टर, ठीक है। चलो तो इन दोनों का अगर मुझे मिड पॉइंट निकालना है, ठीक है, तो मिड पॉइंट का फॉर्मूला, और मिड पॉइंट हमारा ये सी है, ठीक है, और ये ए डिनोट कर रहा है और ये अपना बी डिनोट कर रहा है, ठीक है। तो मिड पॉइंट का फॉर्मूला ये होता है कि सी, सी वेक्टर, अगर मैं इसको इसके position vector को सी वेक्टर से डिनोट कर रहा हूँ, तो ये सी वेक्टर हो जाता है मेरा ए वेक्टर और प्लस में कितना बी वेक्टर और डिवाइडेड बाई कितना टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये सी वेक्टर यहाँ गया, सी वेक्टर मतलब position vector of सी है with respect to O. तो देखो एक तरह से ये ओ सी वेक्टर ही तो होगा, अगर मेरा सी इधर कहीं है मैं मान लेता हूँ, ठीक है, तो position vector इसको मैं सी माना हूँ, तो इसका मतलब ये ओ सी वेक्टर ही तो होगा, ठीक है। जैसे ये अपना इसका पोजीशन ए का position vector A vector था और ये ओ ए वेक्टर को ही डिनोट कर रहा था ए, ठीक है। तो इसी तरह से सी वेक्टर का position vector हम निकाल चुके हैं, ए प्लस में बी वेक्टर डिवाइडेड बाई कितना टू है, तो ये ओ सी वेक्टर भी कितना होगा, यही होगा ना, ठीक है। तो ओ सी वेक्टर कितना होगा मेरा, ए वेक्टर प्लस में बी वेक्टर डिवाइडेड बाई टू, तो ये हमारा आंसर। तो होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।